बिस्मिल्लार्मान रहीम, السلام अलेकुम, वेल्कम बेक टू माय चैनल, प्लीज सब्सक्राइब एंड हीट दा बैल उइकॉन, अब विंटर्स में उन लड़कियों का परिशान होने की ज़रूरत नहीं, जिनकी स्किन बहुत जादा डिहाइडरेटिट और ड्राइ रहती है, क्य जरूरत नहीं, आपके घर के आपकी कीचन में मजूल समान के साथ ही हम इस पेस पालिश को बना रहे हैं, सबसे पहले हमने इसमें वन टेबल स्पून कोको पोर्डर एड़ किया, देन वन टेबल स्पून ही मलाई एड़ की, उसके बाद हाफ टी स्पून शेहद एड़ किया उसके बाद हमने इसको मिक्स किया, अब हम इसमें हस्पे जरूरत गुलाब का अर्क एड़ करें, हस्पे जरूरत मैंने इसके ये बोले कि सिर्फ इतना एड़ करना है, जितना कि उसको मिक्सिंग के लिए, उसको बीड़ करने के लिए असानी हो सके, इस मिक्स्चर को अच् पिंच काफी एड़ कर रहे हैं जैसा कि मैं अपनी पिछली वीडियो में बता चकी हूँ कि काफी फेस को स्क्रब करती है उसकी डलनेस उसकी डेड़ स्किन फेस की डेड़ स्किन को रिमूब करती है इन इंगिरियंट्स में कुछ भी ऐसा नहीं कि जो आपके फेस को नुकसान दे या जिससे आपके फेस को कोई प्राबलम हो इस फेस पालिश को बेफिक्र होकर आप यूज करें इन्शाला आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा मैं आपके साथ जितने भी होमेट रैमेडिस शेयर कर चुकी हूँ वो बहुत ही आजमूदा है वो मैं पहले अपने ऊपर ट्राइ कर चुकी हूँ करवा चुकी हूँ हर किसन की स्किन पर तो फिर मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ जब आप यूज करेंगे आपको खुट डिफरंस फील होगा इस फेस पालिश को 10-15 मिंट अपने फेस पर लगा रहने दे उसके बाद रोज वाटर का हलका सा स्प्रेय करें देन उसके बाद रबिंग करें और स्क्रब करके इसको रिमूब कर लें